नमस्कार दोस्तों, तो आज हम लोग सीखेंगे इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन। ठीक है, तो इसे ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ये जो पूरा प्लेन है ना, इसमें किसी पॉइंट को कैसे दर्शाना है, तो हम लोग उसके लिए दो नंबर लाइन लेते हैं। नंबर लाइन क्या होता है तो वो जान लीजिए। नंबर लाइन एक ऐसा लाइन जिसपे कि हम कि रियल लाइन के किसी भी पॉइंट को दर्शा सकें, तो वो होता है हमारा नंबर लाइन। तो ये ऐसा ड्रॉ करते हैं, बीच में एक पॉइंट ज़ीरो लेंगे, ठीक है, इसके दाहिने तरफ जाएंगे तो एक दो तीन, इस तरह से पॉइंट बढ़ता जाएगा, और बाएं तरफ जाएंगे तो minus one, minus two, minus three, minus four, इस तरह से जाएगा। और इसके अलावा जो भी पॉइंट हो, जैसे zero point one, zero point two, वो सब इस सब के बीच में लाई करेगा। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग इस पर कोई भी पॉइंट दर्शा सकते हैं। ठीक है, उसके बाद ये ठीक है, ये हो गया एक स्ट्रेट लाइन पर दर्शाने के लिए। लेकिन जब किसी प्लेन में हम लोगों को दर्शाना है तो उसके लिए क्या करते हैं, हम लोग दो नंबर लाइन खींचते हैं। ठीक है, एक क्षैतिज, ठीक है, हॉरिजॉन्टल लाइन, और एक वर्टिकल लाइन। ठीक है, जहाँ मीट करता है उसको हम लोग ओरिजिन मानते हैं ओ। इसके तरफ वन टू थ्री फोर इस तरह से बढ़ता रहेगा, minus one, minus two, minus three, minus four, इस तरह नेगेटिव होगा। ऊपर जाएंगे फिर पॉजिटिव, दो तीन चार पाँच छः, ऊपर बढ़ेगा और नीचे जाएंगे तो घटेगा, minus one, minus two, minus three, minus four. ठीक है, इस तरह से नीचे जाएगा। अब क्या है, सुविधा के लिए हम लोग ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है इसको हम लोग एक्स एक्सिस कहते हैं। ठीक है, एक्स एक्सिस, और जो वर्टिकल लाइन है इसको हम लोग कहते हैं वाई एक्सिस। ठीक है, यहाँ तक। अब प्लेन में जो भी पॉइंट है हम उसे दर्शा सकते हैं। जैसे हमारा यहाँ पे कोई पॉइंट है तो इस पॉइंट को दर्शा सकते हैं। इसके लिए क्या करेंगे, इस लाइन से भी परपेंडिकुलर ड्रॉ करिए और इससे भी परपेंडिकुलर ड्रॉ करिए, तो ये जहाँ पे जाएगा जैसे तो हम उसका पॉइंट लिख लेंगे, मान लेते हैं ये ए और बी। तो ये कहाँ, सबसे पहले इसमें एक्स एक्सिस पे जहाँ पे होगा उसका पॉइंट लिखेंगे और दूसरा फिर वाई एक्सिस का। तो ये एक्स एक्सिस से डिस्टेंस कितना है, तो ये वाला डिस्टेंस है, लगभग हम इसे तीन मान लेते हैं सुविधा के लिए, और इसे भी, ये भी तीन आ रहा है तो इसलिए ये थ्री थ्री हो गया, ये भी थ्री हो गया, मतलब तीन कॉमा तीन ये पोजीशन हो गया। इसको हम लोग कहते हैं कोऑर्डिनेट पॉइंट का। जैसे एक दूसरा पॉइंट लेते हैं, ये माइनस टू कॉमा फोर, पहले हम लोग एक्स एक्सिस वाला पॉइंट लिखेंगे, फिर उसके बाद वाई एक्सिस वाला पॉइंट। तो माइनस टू कॉमा फोर इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट हो गया, मान लें इसको पी वन, तो इसका कोऑर्डिनेट हो गया, ठीक है। एक्स कोऑर्डिनेट को ऑर्डिनेट को एब्सिसा भी कहते हैं और वाई कोऑर्डिनेट को हम लोग ऑर्डिनेट कहते हैं, ठीक है, ऑर्डिनेट कहते हैं। तो इस तरह से किसी भी पॉइंट को हम लोग दर्शा सकते हैं इस पे। ये जो प्लेन होता है हमारा आर्गेंड प्लेन कहलाता है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। चूँकि ये जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो स्ट्रेट लाइन होता है वो किसी ना किसी प्लेन में ही होता है, ठीक है। जैसे हम एक स्ट्रेट लाइन ये ड्रॉ किए, ये प्लेन में है, ये प्लेन में ही है, तो मतलब स्ट्रेट लाइन के लिए हमें एक प्लेन की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो इसलिए हमें कोऑर्डिनेट का जानकारी रखना ज़रूरी है। तो आइए शुरुआत करते हैं। आमतौर पे जो स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन होती है वो इस फॉर्म में होती है, A X plus B Y plus C equal to zero. ये स्टैंडर्ड इक्वेशन है, standard equation of straight line.